तो जो ये चिंताएं होती है ना, ये हमारी शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक हो सकती है। इसीलिए हमें अपनी चिंताओं से डील करने के लिए रास्ता ढूंढना चाहिए। और इसका एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है कि अपनी चिंताओं के पीछे क्या रीजन है उसको जानिए और उस कारण को ठीक करने के लिए एक्शन लीजिए और फिर कभी भी पीछे मुड़कर ना देखें। दूसरों के एक्शन के द्वारा होने वाली चिंताओं को अवॉइड करने के लिए किसी से कोई दया या आभार की आशा बिल्कुल ना रखें। किसी के लिए मन में दुर्भावना ना रखें और ये समझने की कोशिश करें कि लोग आपकी आलोचना इसीलिए करते हैं क्योंकि वो आपकी सफलता से जलते हैं। अब बात करें एक्शनेबल एडवाइस की, तो अपनी चिंताओं पर स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाएं। अगर अगली बार आप कोई अप्रिय घटना का अनुभव करें, जैसे कि अपने दोस्त के साथ लाइन में खड़े होना, स्टॉप लॉस ऑर्डर इस्तेमाल करें। उस घटना के लिए अपने आप को उस घटना को सुधारने के लिए थोड़ा सा टाइम दीजिए, बस कुछ घंटे। लेकिन अगर उसके बाद भी आप उसे सॉल्व करने में सक्षम नहीं है तो आप उसे छोड़ दीजिए, क्योंकि वो उसे ज्यादा टाइम बर्बाद करने लायक बिल्कुल नहीं है। किसी भी प्रॉब्लम का सबसे बुरा रिजल्ट क्या हो सकता है ये सोचिए और उसे स्वीकार कीजिए। जब आप किसी चीज के लिए चिंता करते हैं तो उस चिंता के द्वारा आपका सबसे ज्यादा बुरा क्या हो सकता है ये सोचने को अवॉइड करने के बदले उसे डिफाइन करें। सोचिए कि सच्चाई में सबसे बुरा क्या हो सकता है। शायद वो बहुत ही आपत्तिजनक नहीं होगा, फिर भी आप उसको स्वीकार करें और फिर उसे सुधारने के लिए उपाय करने शुरू कर दीजिए। और अगला पॉइंट है कि थकने से पहले रिलैक्स करें। ये बहुत जरूरी है। अगली बार जब आप किसी चीज के लिए टाइम से काम कर रहे हैं, थकने से पहले बीच में रेस्ट और रिलैक्सेशन के लिए ब्रेक्स लीजिए। ये आपकी प्रोडक्टिविटी को बहुत अच्छी तरह से बढ़ाएगा और आपकी चिंताओं को कम करेगा। तो आई थिंक इस किताब ने काफी कुछ दिया है सीखने के लिए, काफी सारा मोटिवेशन तो दिया ही है और बहुत सारे ब्रेक थ्रूज आपको मिलने वाले हैं आपके ब्रेकडाउन्स के लिए। So all the very best. इन सभी चीजों को फॉलो कीजिए, अप्लाई कीजिए आज और अभी से। और साथ ही समरी आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख करके अपनी राय जरूर शेयर कीजिएगा। तो आगे भी आपको ऐसी बहुत ही प्यारी प्यारी समरीज मिलती रहेगी जो आपको लाइफ में आगे ग्रो करने के लिए मोटिवेट करे, आपको हमेशा सही तरीके से गाइड करें, क्योंकि यही तो वो किताबें हैं जो आपको और मुझे जज नहीं करती है, हमसे बहस नहीं करती है और हम किसी भी सिचुएशन में किसी भी हाल में हो हमें संभाल लेती है। वाओ, बताइए ऐसा दोस्त आपको कहीं मिलेगा? है ना आपके पास?